नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं Gurukul डॉट Com के इस चैनल में। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे प्रगीत और समाज। यह जो है प्रश्न उत्तर पाठ नौ, ट्वेल्व क्लास जो है हिंदी के पाठ नौ चैप्टर है। और याद रखिएगा यह जो है इस चैप्टर से ज़्यादा क्वेश्चन नहीं बनते हैं, लेकिन एक बात यह भी ध्यान में रखेंगे कि जो क्वेश्चन बनते हैं वो क्वेश्चन बहुत बार रिपीट होते हैं, बहुत बार आते हैं, इसलिए अच्छा तरीका से देख लेंगे। इस चैप्टर से दो क्वेश्चन को आप देख कर जाइए, आपके जो है इस चैप्टर से दो ही क्वेश्चन, जिसमें एक जो एक नंबर जो क्वेश्चन है यह क्वेश्चन तो रिपीट बहुत ज़्यादा है और इस चैप्टर से यही क्वेश्चन आएंगे, यह ध्यान में रखिएगा, क्योंकि इस चैप्टर से ज़्यादा क्वेश्चन नहीं बनते हैं, इसको आप कंप्लीटली समझ में आना चाहिए। तो देखिएगा प्रगीत और समाज जो है यह नामवर सिंह के द्वारा लिखा गया। किसके द्वारा? नामवर सिंह के द्वारा लिखा गया है। और इसको आप अच्छा तरीका से देख लीजिए। कला कला के लिए सिद्धांत क्या है? क्या है क्वेश्चन? कला कला के लिए सिद्धांत क्या है, यह देखिएगा। और यह बहुत बार आप जाकर क्वेश्चन बैंक में देखो, यह क्वेश्चन इतना ज़्यादा रिपीट है कि आपको दो साल तीन साल यह लगातार आया हुआ है, इसलिए आप अच्छा तरीका से इसको देख लो। क्या है? कला कला के लिए सिद्धांत का अर्थ है कला के प्रति दृष्टिकोण है। यानी कला कला के लिए सिद्धांत का अर्थ क्या है कि कला के प्रति दृष्टिकोण है। इस सिद्धांत का प्रतिपादन विक्टर कुजे ने 1818 में किया। यानी इस सिद्धांत जो दिया कला कला के लिए सिद्धांत, इस सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया? विक्टर कुजे ने। और कब किया? 1818 में किया। इस सिद्धांत में यह बताया जाता है कि कलाकार अपने लक्ष्य को पूरा करने के लिए करने के लिए अलग अलग तत्वों का इस्तेमाल करते हैं। यानी कहने का अर्थ है कि कलाकार जो है वह अपने लक्ष्य को पूरा करने के लिए कला के अलग अलग तत्वों का कौन सी करते हैं, इस्तेमाल करते हैं। यानी विभिन्न प्रकार के कला का इस्तेमाल करते हैं जिससे वह अपने लक्ष्य को कौन सी कर सके, प्राप्त कर सके। तो यह हुआ कला कला के लिए सिद्धांत। यानी कला का वह सिद्धांत होना चाहिए जिसमें विभिन्न प्रकार के कला का उपयोग करके हम अपने लक्ष्य को प्राप्त कर ले, तो उसे क्या कहेंगे? कला कला के लिए सिद्धांत कहेंगे। और इस सिद्धांत का प्रतिपादन 1818 ईस्वी में किसके द्वारा किया गया? विक्टर कुजे के द्वारा किया गया। तो इसको बहुत बढ़िया से समझ लीजिएगा। आगे जो क्वेश्चन है आगे क्या है उसको देखिएगा ध्यान से। मैं आपको पहले भी बताया हूं कि इस चैप्टर से ज़्यादा क्वेश्चन नहीं बनते हैं, लेकिन जो भी क्वेश्चन बनते हैं वो क्वेश्चन बहुत ज़्यादा रिपीट होते हैं, जिसमें एक नंबर तो बहुत ज़्यादा वीवीआई है और दो नंबर देखेंगे, इसको देख लीजिएगा बहुत ही अच्छा तरीका से। यह लिरिक यानी प्रगीत क्या है, यानी यह चैप्टर है प्रगीत और समाज, तो इस चैप्टर से रिलेटेड क्वेश्चन आ सकता है कि प्रगीत क्या है, और इसको देखिएगा। या ऐसे भी आ जाएगा प्रगीत क्या है और यह हमारे जीवन में कितना महत्वपूर्ण रहता है, तो ऐसे भी अगर आ जाएगा तो यही क्वेश्चन लिखेंगे।
यही क्वेश्चन का आंसर देंगे। देखिएगा, यह लिरिक काव्य की एक विद्या है, यानी प्रगीत क्या है, यह लिरिक काव्य की कौन चीज है, विद्या है। लिरिक क्या होता है तो देखिएगा, लिरिक होता है एक ऐसी कविता जिसमें हाव भाव पूरी तरह से छुपा हो और किसी प्रकार का रुकावट पैदा न हो, तो उसे क्या कहेंगे, लिरिक कहेंगे। तो यह लिरिक काव्य की एक विद्या है। यह काव्य होने के साथ साथ इसमें अत्यधिक गेय होता है, यानी यह काव्य तो होता है, ये कविता तो होता ही है, लेकिन इसमें क्या होता है, अत्यधिक गेय होता है, यानी बहुत जगह क्या होता है, छूटता है। और साथ ही साथ वो जब आप वह प्रगीत को उसको पढ़िएगा, समझिएगा, तो उसके अंदर बहुत सारा बातों को सम्मिलित रहता है जो छुपा होता है, यानी उसमें बहुत सारे बात क्या होते हैं, छुपे रहते हैं। ये बहुत बड़ी चीज़ होती है। इसमें कवि की व्यक्तिकता और व्यक्तिकता और आत्मपरकता की भावना प्रबल होती है, यानी इसमें कवि की क्या होती है कि बहुत सारे गुणों को सम्मिलित करके प्रगीत का क्या होता है, निर्माण होता है। क्योंकि आप क्या कहो कि वो जो लाइन होता है, उस लाइन में एक एक लाइन में एक एक शब्द में बहुत सारा बात क्या होता है, छुपा रहता है। ये सबसे बड़ी चीज़ होती है इसमें। तो यही प्रगीत है। तो यहाँ तक ये वीडियो समाप्त हुआ। देखिए ये दो ही क्वेश्चन है, आप अगर समझोगे कि इससे ज़्यादा तो इससे ज़्यादा क्या पढ़ोगे, उस वो क्वेश्चन नहीं आते हैं। ये क्वेश्चन बहुत बार आए हैं और ये क्वेश्चन जो है बहुत कम बार आए हैं, लेकिन इसको आप इसलिए समझ के चलोगे क्योंकि यहाँ पर प्रगीत और समाज से रिलेटेड ये क्वेश्चन आ सकता है। तो thanks for watching the video, मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, और चैनल पर नए हो तो कर लीजिएगा सब्सक्राइब।